delhi में कोरोना के केसेस जैसा हम सब जानते हैं बढ़ रहे हैं और बढ़ते हुए केसेस की संख्या को देखते हुए सरकार ने इस बात पे फोकस करना शुरू किया है कि लोगों की जान बचाना ज़रूरी है। लोगों को अगर हॉस्पिटल जाना पड़े तो वहाँ उनको पर्याप्त सुविधाएं हों, उनका एडमिशन आसानी से हो जाए, उनको वहाँ ट्रीटमेंट ठीक से मिल जाए, जिनको ज़रूरत है ऐसे लोगों को फिर उनकी जान बचाना ज़रूरी है। सारा फोकस सरकार इसी पे कर रही है, इसीलिए Covid डेडिकेटेड मेडिकल फैसिलिटीज़ जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए, पूरी स्ट्रेटेजी उसको रख के बनाई जा रही है delhi में। अभी तक हमने पाँच सरकारी अस्पतालों को फुल्ली Covid डिक्लेयर किया है। हमने तीन प्राइवेट हॉस्पिटल्स को फुल्ली Covid डिक्लेयर किया था और इकसठ प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो बड़े हैं, एक सीमित उसमें जिसका जिक्र सत्येंद्र जी करेंगे, उनको हमने बीस परसेंट उनकी जितनी भी बेड कैपेसिटी थी उसके बीस percent Covid dedicated medical facility के लिए डेडिकेट करने के लिए ऑर्डर दिए थे। तो बहुत सारे हॉस्पिटल्स ने इसको माना है और बीस परसेंट अपने बेड्स Covid के लिए रिजर्व करके रखे हैं। इसका फ़ायदा यह है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह का इलाज कराने अगर किसी हॉस्पिटल में जा रहा है तो उसको फिर ये कह के वहाँ उसका इलाज करने से मना नहीं किया जा सकता कि आपको तो Covid है और आपका हम हार्ट का इलाज नहीं कर सकते, या आपको तो Covid है आपका हम फलां इलाज नहीं कर सकते जो नॉर्मल कोर्स में हम कर सकते थे। इसके इसलिए ये ट्वेंटी परसेंट का ऑर्डर किया था। तो बहुत सारे हॉस्पिटल्स तो इसको फॉलो कर रहे हैं। कुछ हॉस्पिटल्स को शायद अभी अपने लॉजिस्टिक्स में दिक्कत आ रही है, उनका कहना है कि हमारे लिए मिक्स सिस्टम चलाना मुश्किल हो रहा है। तो जिन हॉस्पिटल्स को दिक्कत आ रही है, फिर हमने डिसीजन लिया है कि उनको हम फुल्ली Covid हॉस्पिटल में कन्वर्ट कर देंगे। कल भी कुछ हॉस्पिटल्स को फुल्ली Covid hospitals में कन्वर्ट किया गया है। इसमें delhi के तीन हॉस्पिटल हैं, मूलचंद हॉस्पिटल, गंगाराम हॉस्पिटल और सरोज हॉस्पिटल पीतमपुरा में है। इन तीनों हॉस्पिटल्स को हमने फुल्ली Covid हॉस्पिटल में कन्वर्ट कर दिया है। अब यहाँ केवल Covid के मरीजों का इलाज होगा। इसी तरह कुछ और हॉस्पिटल्स भी हैं जो अभी इस ट्वेंटी परसेंट बेड रिजर्वेशन पे उनका मानना है कि मिक्स चलाने में दिक्कत होती है, तो हमने उनको भी कहा है कि कल तक देख लें, अगर कल तक भी दिक्कत जारी रहती है आपको तो फिर आपके हॉस्पिटल को भी पूरी तरह से Covid हॉस्पिटल डिक्लेयर कर देंगे। तो जो जो हॉस्पिटल बीस परसेंट वाला नहीं कर पाएंगे, हमने उनको ये रिक्वेस्ट किया है कि फिर पूरी तरह से Covid हॉस्पिटल के रूप में वो कन्वर्ट हो जाएं। ये है, जैसा मैंने कहा, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी का पूरा फोकस इस बात पे है कि लोगों की जान बचाए। हमें डेटा में नहीं उलझना है, हमारे कोई राज्यों से कंपटीशन नहीं है, लेकिन हमें delhi के लोगों की जान बचानी है। हमें ये सुनिश्चित करना है कि delhi के किसी व्यक्ति को अगर हॉस्पिटल की ज़रूरत पड़े तो उसके पास में बेड उपलब्ध हों। हम इसीलिए जितने भी पॉलिसी बना रहे हैं वो इसीलिए बना रहे हैं, इसीलिए सबसे ये भी अपील कर रहे हैं कि अगर आप एसिम्टोमेटिक हैं, अगर आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, अगर आपको कोई परेशानी नहीं है, आपको अगर कोरोना पॉजिटिव भी हैं तो आप अपने घर पे रहें, हॉस्पिटल में ना भागें। हॉस्पिटल्स केवल और केवल दिल्ली के उन लोगों को ज़रूरत है जो उनकी ज़रूरत के लिए छोड़ें, जो अगर केस बढ़ने की संख्या में जिनकी कुछ तबीयत ख़राब होती है, जिनको कोई क्रिटिकल कंडीशन होती है। एसिम्टोमेटिक होने पे आप हॉस्पिटल में ना जाएं और किसी भी तरह के किसी पैनिक में ना आए। सत्येंद्र जी इसमें कुछ ऐड करेंगे।
सबसे पहले तो मैं यही समझा बताना चाहूँगा कि सिम्टोमेटिक और एसिम्टोमेटिक का फ़र्क क्या है। इसमें तीन कैटेगरी होती हैं। पहली एसिम्टोमेटिक या माइल्ड सिम्टम्स, जैसे बुखार होना, खांसी होना, ये माइल्ड सिम्टम्स में आते हैं, एसिम्टोमेटिक के साथ ही आते हैं। दूसरी कैटेगरी मॉडरेट होती है और तीसरी सीवियर होती है। मॉडरेट कैटेगरी के अंदर आपका जो रेस्पिरेटरी रेट है, सांस लेने की गति पंद्रह से ज़्यादा, अगर आपकी पंद्रह से ज़्यादा है तो उसको मॉडरेट कहते हैं, और अगर वो तीस से ज़्यादा सांस लेने की गति एक मिनट के अंदर है तो उसको सीवियर कहते हैं। हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत एसिम्टोमेटिक और माइल्ड केसेस में, बुखार, खांसी या कोई सिम्टम नहीं है तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है अस्पताल में, आप घर पे रह के आराम से ठीक हो सकते हैं। आज भी कई हज़ार लोग होम आइसोलेशन में हैं और वो सब ठीक हो रहे हैं। अगर आप मॉडरेट, मतलब आपकी ऑक्सीजन लेवल 94% से नीचे चली जाती है, 90 से 94 के बीच में, और सांस लेने की गति 15 से ऊपर है, तब मॉडरेट में कहलाते हैं, तब आपको हॉस्पिटल की ज़रूरत है। या आपकी ऑक्सीजन लेवल 90 से नीचे, 90% से नीचे और आपकी सांस लेने की गति एक मिनट में 30 से ऊपर चली जाती है तो सीवियर कैटेगरी होती है, इमीडिएट आपको हॉस्पिटल की ज़रूरत है। बाकी लोगों को हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता नहीं है।